हलवानी में कोरोना के वज़ा से बाजारों के रौनक फिकी नज़र आ रही है बगर कुछ महिलाओं ने इन हालात को देखते हुए राखी बनाने का काम शुरू किया है महिलाओं की बनाए गए राखी को खासा पसंद किया जा रहा है उनकी डिमाड है कोरोना की वज़ा से इस बार राखी के पर्व की रौनक फिकी बाजार में खरिदार नहीं है लेहाजा दुकाने खाली इस बीच कुछ महिलाएं घर में राखी बना रही ये महिलाएं पी ये मोदी से प्रेरी थें और कोरोना काल में आतने भर भारत से प्रिवना लेकर राखी बना रही है इन राखियों को ऐसा डिजाइन दिया गया है कि इसमें पहार की संस्कृति की भी जलक दिख रही है महिलाओं का ये समू दिन भर में कड़ी 500 राखियां बना लेता है इनकी राखियों की शहर में काफी डिमांड है हमने फिर इसको बाहर को दिखाने के लिए दूसरों को दिखाने के लिए पिक्चर्स क्लिक करके फेजूप के डालना वाट्सप के दोरा शेयर करना ये सब करा फ्रेंड सर्कल में भी शेयर करा रिलेटिवस को भी शेयर करा इवन अरोस परोस में नेवर में भी शेयर करा तो अच्छा रिस्पॉंस आया डिमांड भी आये कि आप इस बार हमारे भी यही से करेए चाइना का भाष्कार करते हैं अच्छी तेहिके से तो उन लोगों ने बोला कि आप हमारे भी बना देना लद्दा की घटना और कोरोना की वज़ा से चीन में बने सामानों का विरोध हुआ है उसके बाद इनकी राखियों की काफी डिमांड बढ़ गई है इससे महिलाओं को रोजगार मिल रहा और लोग देश में बना सामान खरीदना पसंद कर रहे हैं हलद्वानी से अंकित शाह की रिपोर्ट एबीपी गंगा हलद्वानी में कोरोना की वज़ा से बाजारों के रौनक फिकी नज़र आ रहे है मगर कुछ महिलाओं ने इन हालात को देखते हुए राखियों बनाने का काम शुरू किया है कोरोना की वज़ा से इस बार राखी के पर्व की रौनक फिकी बाजार में खरीदार नहीं है लहाजा दुकाने खाली इस बीज कुछ महिलाएं घर में राखी बना रही ये महिलाएं पीए मोदी से प्रेरी थे और कोरोना काल में आतन निरभर भारत से प्रेरणा लेकर राखी बना रही इसमें हमारी उत्राकंड की जो एपनकला है उस वह पूरी जलकती है और उसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है इन राखियों को ऐसा डिजाइन दिया गया है कि इसमें पहार की संस्कृति की भी जलक दिख रही है महिलाओं का ये समू दिन भर में कड़ी 500 राखियां बना लेता है इनकी राखियों की शहर में काफी डिमांड है अच्छा रिस्पॉन्स आया डिमांड भी यही से करें चायना का भाष्टकार करते हैं अच्छी तेगे से तो उन लोगों ने बोला कि आप हमारे भी बना देना ओर्डर आने लगे कि आप इत्ती राखिय उत्ती राखिय बनाना तो बस अब काम चल रहा है लद्दाक की घटना और कोरोना की वज़ा से चीन में बने सामानों का विरोध हुआ है उसके बाद इनकी राखियों की काफी डिमांड बढ़ गई है इससे महिलाओं को रोजगार मिल रहा और लोग देश में बना सामान खरीदना पसंद कर रहे हैं हलद्वानी से अंकित शाह के रिपोर्ट एबीपी गंगा